प्यारे बच्चों, पिछले साल आपने सजीवों की व्यवस्था तथा प्रणालियों के बारे में अध्ययन किया था, जहाँ पर हमने जाना कि सजीवों का मूलग्राही संरचनात्मक और कार्यात्मक आधार कोशिका ही होती है। चलिए उसके कुछ मुद्दों को यहाँ पर दोहराते हैं। कोशिका के दो प्रकार होते हैं, आदि केंद्र की कोशिका, दृश्य केंद्र की कोशिका। सबसे पहले हम आदि केंद्र की कोशिकाओं के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। आदि केंद्र की कोशिकाओं में आनुवंशिक सामग्री केंद्रक में नहीं होती है और अंगक कला या आवरण की सीमा में नहीं होते हैं। दूसरे शब्दों में ऐसा कहा जाता है कि आदि केंद्र की कोशिका में दृश्य केंद्रक होता ही नहीं है। जिन जीवों में आदि केंद्र की कोशिका होती है, वे एक कोशिकीय प्राणी होते हैं और उन्हें प्रोकैरियोटिक अर्थात प्राक केंद्रक कहा जाता है। वे यूकैरियोटिक के आकार में छोटे होते हैं। उनका आकार एक से पाँच माइक्रोमीटर के बीच में होता है, मतलब पेंसिल की नोक से एक हज़ार गुना छोटा। प्राक केंद्र के उदाहरण ये एक कोशिकीय जीव होते हैं, जैसे बैक्टीरिया या जीवाणु और आर्किया। जीवाणु एक कोशिका वाले सूक्ष्म जीव होते हैं जो लगभग सारी पृथ्वी पर पाए जाते हैं और वे अपने अपने आकार, प्रकार और संरचना में काफी भिन्न भी होते हैं। इन जीवाणुओं की कोशिका भित्ति में पेप्टिडोग्लाइकन होता है, जो इन्हें बहुत ही कठोर और कड़ा बना देता है। प्रसर कला और कोशिका भित्ति के साथ साथ अनेक कोशिकाओं में कैप्सूल या एक पतली परत से कोशिका भित्ति का बाह्य भाग घिरा होता है। इनमें से कुछ कशाभिका का उपयोग गति प्राप्त करने के लिए करते हैं। क्या आपको सातवीं कक्षा में पढ़े सूक्ष्म जीवों का विकास और प्रकृति और लाभदायक और हानिकर सूक्ष्म जीव ये पाठ याद हैं? इसी कारण ये बात आपको ज्ञात है कि सारे सूक्ष्म जीव हानिकारक नहीं होते हैं, कुछ हम मानवों के लिए लाभदायक भी होते हैं। चलिए अब हम जीवाणुओं के बारे में कुछ मजेदार बातों को जानते हैं। हमारा मानवीय शरीर अनेक प्रकार के सूक्ष्म जीवों का घर होता है, जिन्हें कुल मिलाकर मानवीय सूक्ष्म जीविता कहा जाता है। ये सूक्ष्म जीव हमारे त्वचा पर, नाक में, मुख में और सबसे महत्वपूर्ण हमारे पेट में पाए जाते हैं। हमें ये जीवाणु हमारे जन्म के साथ ही हमारे शरीर में मौजूद रहते हैं और हमारे जीवन के प्रथम कुछ सालों में प्राप्त होते हैं और ये हमारे साथ पूरे जीवन भर रहते हैं। ये सूक्ष्म जीविता हमारे सेहत पर भी बहुत बड़ा प्रभाव करती हैं।
इस क्षेत्र में हाल ही में कुछ अनुसंधान के अनुसार वैज्ञानिकों ने 70 किलो वज़न वाले मनुष्य में लगभग तीन पूर्णांक आठ दशमलव संपूर्ण रूप से चार पूर्णांक शून्य गुणा दस का तेरहवा घात अर्थात अड़तीस खरब जीवाणुओं को पाया है। वहीं पर उन मनुष्य के शरीर में तीस खरब अर्थात तीन पूर्णांक शून्य इंटू दस का तेरहवा घात इतनी संख्या में मानवीय कोशिकाओं को पाया है कि हमारे शरीर में जीवाणु और मानवीय कोशिकाओं की संख्या लगभग समान है। प्राक केंद्रकों का एक अन्य उदाहरण है, आर्किया जीवाणुओं के आकार और प्रकार का होता है और ये भी एक कोशिकीय होते हैं। इनमें से कुछ बड़े ही विषम वातावरण में पाए जाते हैं, जैसे गर्म पानी के झरनों में, खारे पानी के तालाबों में। आकृति विज्ञान, प्रजनन और परिस्थितिकी विज्ञान की दृष्टि से इनमें काफ़ी विविधता पाई जाती है। आर्किया में कोशिका भित्ति और कशाभिका होती है, परंतु इनके अंगकों की संरचना भिन्न प्रकार की होती है। उदाहरण के लिए आर्किया के कोशिका भित्ति में पेप्टिडोग्लाइकन मौजूद नहीं होता है। आर्किया के पटल भी अन्य सजीवों की अपेक्षा भिन्न होते हैं, उनमें भिन्न प्रकार के लिपिड मौजूद होते हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि कोई कोशिका 100 डिग्री सेल्सियस पर जीवित रह सकती है या नहीं? हम समझते हैं कि जीवन की सीमा 100 डिग्री सेल्सियस पर अर्थात पानी के क्वथनांक तक ही है, परंतु कुछ आदि केंद्र की जीवों को उन आत्मघाती चिमनियों में देखा गया है जो समुद्र तलहटी की दरारों और लकीरों में होती है। ये इस बात का सबूत है कि आदि केंद्र की जीवों का 113 डिग्री सेल्सियस पर विकास भी होता है और वे इन परिस्थितियों में प्रजनन भी कर सकते हैं। अब इससे एकदम विपरीत परिस्थिति की बात करते हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि कुछ जीव शून्य डिग्री सेल्सियस पर जीवित रह सकते हैं और उनका विकास भी होता है? कुछ ऐसे आदि केंद्र के जीव होते हैं जिनके निवास आर्कटिक और अंटार्कटिक में होते हैं। चलिए अब हम दृश्य केंद्र की कोशिकाओं के बारे में बात करते हैं। दृश्य केंद्र की कोशिकाओं में आनुवंशिक सामग्री केंद्रक में मौजूद रहती है और अंगक आवरण युक्त होते हैं। दृश्य केंद्र की कोशिकाएँ आदि केंद्र की कोशिकाओं की अपेक्षा अधिक विशाल और जटिल होती हैं। चूँकि दृश्य केंद्र की कोशिका में केंद्रक आवरण युक्त होता है, इसलिए इसे सत्य केंद्रक या सुकेंद्रक भी कहा जाता है। आवरण युक्त अंगक के कारण दृश्य केंद्र की कोशिकाओं में कार्य भी विभाग के अनुसार होते हैं, कार्य भी विभाजित होते हैं। आप इसकी तुलना हमारे द्वारा अच्छे से लगाई हुई अलमारी के साथ कर सकते हैं।
जहाँ पर आप आपकी सारी वस्तुओं के लिए अलग अलग दराजे बनाते हो, जैसे कपड़े रखने के लिए एक, गहने रखने के लिए एक, बैग आदि सामान रखने के लिए एक, और इन दराजों को आप किसी लकड़ी की तख्ती की मदद से अलग कर देते हैं, जिसके कारण हर दराज अपना भिन्न कार्य करता रहता है। दृश्य केंद्र की कोशिकाएँ आदि केंद्र की कोशिकाओं से विशेष रूप से बड़ी होती है, जिनका व्यास 10 से 100 माइक्रोमीटर के बराबर होता है। कवक, प्रोटोजुआ जैसे जीव वनस्पतियों में और प्राणियों में दृश्य केंद्र की कोशिकाएँ होती हैं। इन प्राणियों को यूकैरियोटिस कहते हैं। ये एक कोशिकीय भी हो सकते हैं और बहुकोशिकीय भी हो सकते हैं। समस्त प्रकार की कोशिकाओं में तीन बातें समान होती हैं। एक, डीएनए। डीएनए को कोशिका में आनुवंशिक सामग्री होती है। दो, कोशिका द्रव्य या कोशिका द्रव। ये एक अर्धठोस द्रव होता है जिसमें भिन्न भिन्न प्रकार के कोशिका अंगक होते हैं। तीन, कोशिका कला। कोशिका कला कोशिका के अंतर्गत घटकों को बाह्य वातावरण से पृथक करती है। कोशिकाएँ आकार में काफ़ी सूक्ष्म होती हैं जो सिर्फ़ आँखों द्वारा देखी नहीं जा सकती हैं। इन कोशिकाओं का निरीक्षण करने के लिए हमें सूक्ष्मदर्शी का उपयोग करना पड़ता है। सारांश, कोशिका दो प्रकार की होती है, आदि केंद्र की कोशिका, दृश्य केंद्र की कोशिका। जिन जीवों में आदि केंद्र की कोशिका होती है वे एक कोशिकीय प्राणी होते हैं और उन्हें प्रोकैरियोटिक अर्थात प्राक्केंद्रक कहा जाता है। इसी कारण ये बात आपको ज्ञात है कि सारे सूक्ष्म जीव हानिकारक नहीं होते हैं, कुछ हम मानवों के लिए लाभदायक भी होते हैं। आर्किया जीवाणुओं के आकार और प्रकार का होता है और ये भी एक कोशिकीय होते हैं। दृश्य केंद्र की कोशिकाओं में आनुवंशिक सामग्री केंद्रक में मौजूद रहती है और अंगक आवरण युक्त होते हैं।